मई जून की तपती दोपहरी में, मई जून में जब पारा पचास को पार कर जाता है, फूल कुम्हला जाते हैं, पेड़ों के पत्ते झड़ जाते हैं, ऐसे में भी कोई बहुत ही मुस्काता खिलखिलाता नज़र आता है, वो है अमलतास। नमस्कार, मैं हूं पुर्णिमा। हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक बहुत अच्छी कविता। कविता का शीर्षक है अमलतास के झूमर और कवि है रामेश्वर काम्बोज हिमांशु। आइए सुनते हैं अमलतास के झूमर। धरती तपती लोहे जैसी, धरती तपती लोहे जैसी, गरम थपेड़े लू भी मारे, अमलतास तुम किसके बल पर खिलखिल करते बाह पसारे। धरती तपती लोहे जैसी, गरम थपेड़े लू भी मारे, अमलतास तुम किसके बल पर खिलखिल करते बाह पसारे। पीले फूलों के गजरे तुम भरी दोपहरी में लटकाए, चुप है राहे सन्नाटा है, फिर भी तुम हो आस लगाए। कठिन तपस्या करके तुमने यह रंग धूप से पाया है, कठिन तपस्या करके तुमने यह रंग धूप से पाया है, इन गजरों को उसी धूप से कहकर तुमने रंगवाया है। इनके बदले में पत्ते भी तुमने सबके सब दान किए, इनके बदले में पत्ते भी तुमने सबके सब दान किए, किसके स्वागत में आतुर हो तुम मिलने का अरमान लिए। तुझे देखकर तो लगता है जो जितना तप जाता है, तुझे देखकर तो लगता है जो जितना तप जाता है, इन सोने के झूमर जैसी खरी चमक वही पाता है। जीवन की कठिन दोपहरी में, जीवन की कठिन दोपहरी में तुझसे सब मुस्काना सीखे, जीवन की कठिन दोपहरी में तुझसे सब मुस्काना सीखे, घूंट घूंट पी रंग धूप का सब कुंदन बन जाना सीखे, घूंट घूंट पी रंग धूप का सब कुंदन बन जाना सीखे। नमस्कार, ऐसी ही अच्छी अच्छी कविताएं सुनने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई कविता के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।